आये शुरू करते हैं अब देखिए हां तक मैंने आपको बताया अपनी वीडियो में अब इसके आगे क्या करना है हमारे को स्टॉन लेने हम मैचिंग से भी ले सकते हैं और थोड़ा डिफरेंट भी ले सकते हैं यहां मैंने गोल्डन और ग्रीन ली है जो बून वाला आता है और गोल्डन में राउंड लिए और एक क्रिस्टल छोटा लिए है और यहां पर चार धागे डाली हैं सुई में और सेम धागा लिए है तो सबसे पहले स्टार्ट करूंगी मैं आगे से तो यहां से यह देखिए मैंने सुई पीछे से ली है तो इसको दो बार में इसको करूंगी लूब बनाऊंगी दो बार में ये इस तरह से और इसके बात क्या करde होगी है यह देखे इस तरह से बना लिए अब मैं डालूंगी पांच गोल्ड़न रोटी अ क्रिश्टल तो यहां पर हम ऐस bubble मैंने बड़े वाला साइज लिया है 10 नमबर यहाँ पर इस तरह से 5 डाल लेंगे यह देखिए इस तरह से यहाँ पर डाल ली है अब हम क्या करेंगे जो मेरा इहाँ पर अब इसके बाद मैं गोल्डन डाबो वाला डालूंगी ग्रीन बूंद वाला है जोसे हमारा तिला के तो पीछे से डालेंगे देखिए चोड़े वाला फिर आगे से यह यहां पर हो आएगी एक हम गोल्डण मौती डालेंगे और साथ में डालूंगी एक ये वाला भी मतलब कि ये हमें एक ये इस तरह से और फिर जो हम दूसरा डालेंगे तो उसमें भी आगे सेम शेप देनी है आगे देखिए यहां पर उल्टा डालना है थोड़ा तीछे की साथ से गोल वाला और यहां पर इस तरह से तो यहां पर ये मेरे को तीन में लेने हैं जैसे मैंने एक बना दूसरा बना है दो दो मोती का ये तीसरा बना है बनाना बहुत असान है आप ये सोचिए दो ड़ाए दो हजार के करीब का सैट आप घर में बना रहे हैं यहां पर देखिए मेरे तीन हो गए है अब यहां पर मैं पांच गोल्डन मोती डालूँगी है आप खुद बनाईए अपने लिए किसी को गेटर देने के लिए है और आप घर में बनाएंगे तो आप अपने हिसाब से उसको मजबूत बना सकते हैं यह देखिए यह हमने यहां पर ले लिए पार्च क्रेस्टन तो इसको यहां पर थोड़ यह देखिए टाइट लेके हमें ज़्यादा टाइट नहीं करना है और यहां पर जैसे मैंने वहां प हमें भौप दखना है इंट इस तरह से और यहां पर एक बना देना है मतलब कि एक जों बनाते हैं नोड short टाइम के बना लेनी में अब हमें आंगे से देखिए अब हमें यह पीछे से सभी लेने हैं भीच में एक बार लुक बनाना है अब यहां पर हम पाँच गोल्ड़न क होती हमारे पांच ही डालेंगे तीन लाइन में देखिए यहां पर भी पांच और यह आप एक दिन में नेकलेस पूरा त्यार कर सकते हैं कि यहां मैंने पांच डाली है यहां पर बीच मैंने तीन का बनाया था अब यहां पर मैं यह देखिए कि हब अगर थोड़ा ज्यादे लटकर देनी है तो हम थोड़ा ज्यादव इस देलेंगे तीन की जगा हम इस तरह से आभ को इस अब है ऐब करना कैसे है जब एक बाव आप बनाना शुरू करेंगे तो आपको बड़ा मज़ा आएगा बनाने में यह इस तरह से हमारा होगया यहां पर देखे इस तरह से हम नाप लेंगे अब यह देखे हमारा यह इतना सपेस आ रहा है अगर हमारे लिए सही है तो हम यहीं पर ओक्के कर देंगे नई तो हम इसमें और बढ़ा लेंगे यहाँ पर यह देखिए मैंने बस इतना कर दिया है पांच लिए अब इसके बाद में पांच गोल्डन मोती डाल देगे अब इसी दाद से ब्यूक्त सेंटर में अब हमें दूसरी यह वाला इस साइट का लगाना है सेंटर में और यहाँ पर भी हमें लूप बना देना है दो बार इसको लॉक लगा देना है यह थोड़ा हाथ से धागे को पकड़के तक खेश के ना अगर हमारे को लग रहा है कि हमारा धागा थोड़ा खिसक रहा है तो हम एक बार रिवर्स इसको दुवारा सारे मोतीयों में निकाल के वावसी लेएंगे दूसरी साइड और फिर वहां से वाइब से लेंगे तो यह और पक्का हो जाएगा अगर हमें और पक्का करना है तो यह देखिए यहाँ पर अब यह लाश्ट लाइन बना रही हुआ तीसरी यहाँ पर भी इस तरह से तो लास्ट वाली है यह तो देखे इस तरह से होगी अब लास्ट वाली क्या है यह हमारे को यहाँ पर गोल्डन मोती पांच पांच हमेशा ध्यान रखना है फर्स और यह वाले हमें पांच ही डालने है यहाँ पर देखे यह मेरे हो गया है और पर पांच हमोती यह हमारा ओके हो गया है कि आपको बीट में मैं याद दिला दूं अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक शेयर कमेट करना बिलकुल ना भूलें और जो भी मेरे नए दर्शा के चैनल को एक सब्सक्राइब दे दीजिए कर दीजिए यहां पर नौट लगाके अच्छी तरह दो बार और इसको हम धागे को अंदर यंदर उपर ले जाएंगे यह देखिए यहां पर ही मैं थोड़ा खीच के इसको कट कर दूंगे यहां पर बाद में गुलू लगा देंगे हलकी सी ताकि यह धागा वहीं चुप कर रहा है यह आप बताईए आपको यह नेकलेस कैसा लगा है यह देखिए अगर आपको यह पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल ना भूले जो भी मेरे नए दरशक है चैनल को सब्सक्राइब करिए बैल नौटी को भी दबाईए ताकि मेरे आने वाली नई तक सबसे leकिए अब भी इसका पार्ड अभी और है इड़िंग बनाऊंगी साथ में और रिंग बनाऊंगी बिल्कुल देखना बिल्कुल ना भूलें बिलते हैं एक और नई वीडियो में इसके साथ तब तक के लिए बैबैए झाल